Hello everyone, welcome to Jeevan Darshan. आज हम लोग शुरू करने वाले हैं परम्यूटेशन अंडर रेस्ट्रिक्शन। तो इसमें दो थ्योरम है। पहला थ्योरम ये बता रहा है कि number of permutation of n distinct objects when a particular object is not taken in any arrangement. मान लीजिए एन डिफरेंट टाइप के चीज़ें हैं, कुछ भी हो सकता है, एन डिफरेंट टाइप हो सकता है। मान लीजिए ट्वेल्व डिफरेंट बॉल्स हैं, ठीक है, उस ट्वेल्व डिफरेंट बॉल्स में चार बॉल ऐसा है कि उसको पर अरेंजमेंट में लेना ही नहीं है। तो उस केस में हम किस तरीके से यहाँ पर पॉसिबल वेज या पॉसिबल अरेंजमेंट्स बना सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, n minus one by P R. इस तरीके से आप इसका फॉर्मूला को लिख सकते हैं। नहीं तो अगर आपको सबसे पहला एक्सरसाइज में बॉक्स लेवल जैसा समझाया था, उसको बॉक्स लेवल जैसे सॉल्व करते हैं। कितना है, चार लेना है, चार को नहीं लेना है, और सजाना मान लीजिए तीन, तीन बॉल को हमेशा चूज करना है, और इसमें से चार बॉल को तो हमेशा नहीं लेना है। टोटल है ट्वेल्व बॉल्स, चार बॉल को कभी नहीं लेना है, और थ्री बॉल्स को हमेशा सजाना, मतलब थ्री बॉल्स में ही अरेंजमेंट करना है। तीन में से कैसे करके होगा टोटल आउटकम्स। ट्वेल्व बॉल्स है, फोर को नहीं लेना है तो ट्वेल्व में से फोर को माइनस कर दो, आठ में से ही जितना तीन को सजाना होगा। तो पहला वाला में टोटल कितने लोग आ जाएंगे, आठ आ जाएंगे। दूसरे वाले में कितने आ जाएंगे, सात आ जाएंगे। तीसरे वाले में कितने आ जाएंगे, छः आ जाएंगे। सबको इंटू कर दो, आंसर आ गया। या तो ऐसे जा सकते हैं या तो ऐसे भी जा सकते हैं। बॉक्स वाला अगर आपको आसान लग रहा है तो बॉक्स वाला कर लो। दूसरा वाला क्वेश्चन ये बोलता है कि अगर मान लो एट बॉल, वही ट्वेल्व बॉल्स है, ट्वेल्व अलग अलग बॉल्स है, इसमें बोल रहा है कि आपको, आपने कितने चुने हैं, थ्री बॉल्स, ठीक है, थ्री बॉल्स को लेकर अरेंजमेंट बनाना है, और टू बॉल्स जो है, पर्टिकुलर टू बॉल्स हमेशा उस अरेंजमेंट में आने ही चाहिए। ये जो टू बॉल्स है हमेशा, कोई भी टू बॉल्स हो, ये टू बॉल्स हमेशा उस पर्टिकुलर अरेंजमेंट में आएंगे आएंगे। इस बारह बॉल में वो टू बॉल्स तो इंक्लूडेड है, और ये थ्री बॉल्स का अरेंजमेंट बनाना है, तो टू बॉल्स आना चाहिए। तो ये टू बॉल्स कितना जगह है, साफ बात है कि यहाँ पे कितना टू पॉसिबल वेज में कितना लेगा, टू में से कोई दो में से एक आएगा और ये बचेगा एक यहाँ आ जाएगा। ये दो बॉल में से कोई एक बॉल यहाँ आ जाएगा, और दो पॉसिबल वे हो सकता है, या तो कोई यहाँ पे आए। अब ये जो बचा एक खाली स्थान, कितना बॉल हो गया यहाँ पर, दो बॉल्स खर्चे हो गए, तो twelve minus two ten balls हट गए, और सिर्फ यहाँ पे टेन डिफरेंट वेज है, मतलब two into one into ten, twenty ways. तो I hope आपको ये वाला एग्जाम्पल समझ में आया होगा। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं, उससे थोड़ा और क्लियर हो आपको।
मुझे एक वर्ड दिया गया O R D I N A T E ordinate. इस वर्ड में मुझे ये बोला जा रहा है जितने भी प्लेसेस हैं ऑड प्लेसेस को वॉवल्स ऑक्यूपाई करेंगे। तो सबसे पहले टोटल है कितने? One two three four five six seven eight, total eight words हैं। उसमें से ऑड प्लेसेस कौन कौन होंगे? पहले वाले ये, चलो वन को थ्री को सर्कल कर लें, फाइव को सर्कल कर लें, सेवन को सर्कल कर लें। और सब ऑड प्लेसेस पे कौन होने चाहिए हमेशा? वॉवल्स को ही हमेशा होना चाहिए। टोटल वॉवल्स कितने तब? ओ आई ए ई, चार वॉवल्स हैं, चार प्लेसेस हैं। तो अगर आपको कोई बोलेगा इसका पॉसिबल अरेंजमेंट बनाने के लिए तो क्या होगा? चार का फैक्टोरियल। अब बचा कितना? चार वैकेंट प्लेसेस, और चार वैकेंट प्लेसेस में चारों कॉन्सोनेंट्स हैं। इसका भी पॉसिबल अरेंजमेंट कितना होगा? इंटू फोर फैक्टोरियल। तो हो गया आंसर फाइव सेवेंटी सिक्स। ये चार फैक्टोरियल किस तरीके से आया है, आपको पिछला एक्सरसाइज को थॉरोली बनाना होगा, तभी जाके आपको क्लियर होगा ये चार फैक्टोरियल आता कैसे है। चलिए दूसरे सवाल पे चलते हैं। यहाँ पे एक सवाल दिया हुआ है, मैथमेटिक्स मेरे पास चार बुक्स हैं मैथ्स के, तीन बुक्स दिया हुआ है इंग्लिश का है। अब ये बोल रहा है कि ये जो बुक्स हैं उन्हें शेल्फ में रखा गया है। शेल्फ मतलब तो आप लोग समझते हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक, ठीक है। चलो सात बुक्स ऐसे सजा दी गई। अब बोला ये जा रहा है कि ये जो चार बुक्स है ये एक साथ ही रहेंगे, मतलब हर दो बुक जो बुक्स हैं सेम बुक्स एक साथ रहेंगे। तो अगर मैथ के नीचे मैथ बुक ही होना चाहिए, ऐसे नहीं कि मैथ के नीचे इंग्लिश है और इंग्लिश के नीचे मैथ है, फिर आ गया मैथ है, ऐसे करके नहीं। जितने मैथ बुक्स है वो सब एक साथ, इंग्लिश बुक जितने हैं एक साथ। इसका मतलब हमको क्लबिंग कर लेना है। क्लबिंग का मतलब चारों बुक्स को एक साथ करना है, तो ये हो गए चार बुक्स, ठीक है। ये हो गए मैथ के चार बुक्स, तीन बुक्स हो गए इंग्लिश के। अब यहाँ ध्यान से देखो, चार बुक मैथ के हैं, तीन इंग्लिश के बुक हैं, रहना तो सबको एक शेल्फ में है। तो अगर हम चार बुक मैथ का है तो यहाँ पॉसिबल कितने केसेस में या अरेंजमेंट्स कैसे होंगे? अगर हमको चार का मैथ का बुक है तो चार का फैक्टोरियल, अगर यहीं पे इस मैथ बुक को ही सजाना है तो एक बुक हो सकता है कोई ऊपर हो या दूसरा बुक ऊपर हो, कोई कुछ बहुत सारे अरेंजमेंट हो सकते हैं। तो इसके पॉसिबल अरेंजमेंट ही चार फैक्टोरियल और इंग्लिश के तीन फैक्टोरियल। तो आप तो बोलेंगे कि हाँ sir four factorial into three factorial कर देते हैं, हो गया आंसर। नहीं, इसमें एक और चीज़ है जो जुटेगा। ये बुक है कहाँ? शेल्फ में। तो हो सकता है कि इंग्लिश का पूरा बुक से ऊपर में हो, मैथ का नीचे हो। हो सकता है मैथ का पूरा ऊपर हो, इंग्लिश का नीचे हो। मतलब यहाँ कितना पॉसिबल वे है? टू पॉसिबल वेज है। तो उन टू पॉसिबल वेज के लिए टू वेज को इंटू कर देना है।
तो पूरा इंटू करने से 288 आएगा। तो हो गया आपका answer. I hope you like the video. अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। Please do like and subscribe. Thank you.